Leyland पर। तेजस जी, मैं आपके पास आना चाहूँगा इस सवाल के लिए। तो इनकी खरीदारी है 100 शेयरों की 225 के रेट से। अब वहाँ से देखें तो बाजार में ज़्यादा खास करेक्शन नहीं, कुछ दो परसेंट ही नीचे आता हुआ नजर आया है स्टॉक। हालांकि अगर हम अगस्त हाई से देखें तो वहाँ से 15-16 परसेंट गिर चुका है, लेकिन अब जो लेवल पर है हम देख रहे हैं कि जुलाई एंड में भी इसी लेवल के आसपास से एक रिवर्सल नजर आया था। तो यहाँ पर टेक्निकली आपकी क्या राय बनती है? ओवरसोल्ड हो चुका है, थोड़ा रिवर्स एक्सपेक्ट किया जा सकता है? साथ ही साथ एक स्टॉप लॉस भी बता दीजिए।
देखिए, ये स्टॉक ने जो है 264 का एक हाई बना के हमने कंटिन्यूअसली इसमें सेल ऑफ देखा है। स्टॉक ने अपनी 50 दिन और 20 दिन की मूविंग एवरेज तोड़ दिया और उसके बाद स्टॉक में जो डाउनसाइड मोमेंटम था वो एक्सेलरेट होते हुआ हुआ है। अभी ये एक लॉन्ग टर्म सपोर्ट के करीबन ट्रेड कर रहा है, 215 से लेके 220 के करीबन अच्छा खासा सपोर्ट है। तो मेरे हिसाब से अगर इनका लंबी अवधि का नजरिया है तो 215 का एक स्टॉप लॉस लगा के होल्ड कर सकते हैं। और यहाँ से अगर कोई रैली आती है तो ऊपर में 235, 240 के करीबन अगर पुल बैक रैली आती है तो वहां पे उनको एग्जिट करना चाहिए। तो 215 के स्टॉप लॉस से होल्ड कर लीजिए स्टॉक को, और इसमें अगर 235-40 का लेवल आता है तो वहां पे एग्जिट करिए।
ठीक है, तो ये है राय Ashok Leyland पर आपको मिलती हुई। दामोदर राव हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं। दामोदर जी नमस्कार, कहां से बात कर रहे हैं?
नमस्कार जी, मैं रायपुर छत्तीसगढ़ से बोल रहा था।
जी बताएं, आ, किस तरह से मदद की जाए आपकी?
हाँ जी, मैंने मैंने IDFC First Bank के सौ शेयर लिए थे एट्टी एट रुपीज़ के रेट पर।
ठीक है, तो हमें बताइए कितना समय दे सकते हैं?
अब इसको मैं नहीं, मैं तो लॉन्ग टर्म के लिए रखा था, लेकिन अभी रेट जैसा गिर रहा है इसके हिसाब से आप थोड़ा सुझाव दें।
ठीक है, जी जी बिल्कुल। राजेश जी मैं आपके पास आना चाहूंगा। IDFC First Bank का अट्ठासी रुपए के भाव पे इन्होंने लिया हुआ है। नजरिया इनका लॉन्ग टर्म था, लेकिन लगातार भाव गिरने से थोड़े चिंतित हैं। बताइए क्या करना चाहिए?
देखिए, IDFC First Bank के बारे में बात करें तो जो मार्केट या बैंक निफ्टी में लास्ट दो वीक पहले जो रैलीज आ रहा था या जो नए हाइज बन रहे थे तो उसमें बिल्कुल भी पार्टिसिपेट स्टॉक ने किया नहीं है और काफी अंडर परफॉर्मेंस स्टॉक में देखने को मिला है। एंड अभी भी अगर देख रहा हूँ तो जो रिसेंट वीक्स के जो लोज थे तो वो स्टॉक में हमें ब्रेक होते हुए दिख, दिखाई दे रहे हैं। तो ऑलरेडी काफी गिरा है स्टॉक एंड आगे भी ये फर्दर वीकनेस हमें देखने को मिल सकता है towards the levels of 65। But क्योंकि ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, 65 एक अच्छा सपोर्ट है, एक मेजर लॉन्ग टर्म ब्रेकआउट 65 के आसपास है। यहाँ पे ओवरसोल्ड भी है काउंटर और कहीं ना कहीं पॉजिटिव डाइवर्जेंस भी है। तो फिलहाल के लिए 65 एक सपोर्ट है, 65 के, 65 के नीचे के स्टॉप लॉस रखिए, होल्ड रखिए। ऊपर में बाउंस आता है उनके भाव के पास तो वहां पे एग्जिट करने की सलाह होगी।
ठीक है, यहाँ पर होल्ड करिए और अगर बाउंस आता है तो जहाँ पर आपका बाइंग प्राइस था वहाँ पे सेल करने का रिकमेंडेशन यहाँ पे दिया गया है। इसी के साथ हमारे पास व्हाट्सएप पे भी सवाल आ रहे हैं तो वहाँ से ले लेते हैं। ये सवाल है आबिद अंसारी जी का, तो ये जियो फाइनेंशियल होल्ड कर रहे हैं 50 शेयर 360 के भाव से। तेजस जी आपके पास आना चाहूँगा इस सवाल के लिए, 360 से ये खरीदारी करके रखे हैं। थ्री सिक्सटी का रेट देखो तो ये वो रेट है जो सितंबर में लगातार इस पे ही बिकवाली हो रही थी, तीन चार बार इसके पास आकर बिकवाली देके नीचे की तरफ आया था। अब देखे वहां से तो करीब कुछ सात आठ परसेंट नीचे आ चुका है, तो यहाँ पे टेक्निकली क्या राय बन रही है?
देखिए, अगर इनका लंबा नजरिया है, अगर एक दो साल का, तो कंपनी काफी अच्छी है तो होल्ड कर सकते हैं। बट अगर इनका ट्रेडिंग का नजरिया है तो स्टॉक अभी जो इसकी लंबी अवधि की मूविंग एवरेज है 323 के करीबन है, उसके करीबन ट्रेड कर रहा है, तो 323 या 320 का स्टॉप लॉस लगाए, होल्ड करे और यहाँ से अगर कोई पुल बैक रैली आती है और करीबन उनको लेवल मिलता है 350 के करीबन, तो वहां पे एग्जिट करना चाहिए। तो 320 का स्टॉप लॉस है फॉर लॉन्ग पोजीशन।
ठीक है, तो ये थोड़ा आपको एक रणनीति के तहत स्टॉक में जो है आगे आपको रखना होगा और ख़ास तौर पे आपको लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों लिहाज से आपको एडवाइस दी गई। बढ़ते हैं आगे, प्रभाकर का सवाल लेते हैं। व्हाट्सएप पे उन्होंने अपना सवाल हम तक पहुंचाया है। आईआरएफसी पे राय जानना चाहते हैं। एक सौ बयासी रुपए की इनकी बाइंग है, नुकसान यहां पर झेलते हुए। आईआरएफसी राजेश जी अच्छा खासा नुकसान यहां पर होता हुआ 182 की इनकी बाइंग है। आज भी हम देख रहे हैं कि लगभग पांच परसेंट ये स्टॉक पिटा हुआ है। बताइए क्या राय होती है आपकी?
स्टॉक पहले से ही अंडर परफॉर्म कर रहा था और जो इसका जो लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेज है 200 डीएमए उसके नीचे ऑलरेडी स्लिप हो चुका है। आने वाले सेशंस में भी फर्दर वीकनेस हमें देखने को मिल सकता है, तो फिलहाल के लिए अवॉइड कीजिए। इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट बन रहा है वो है उसका अराउंड 128 के आसपास, वहां से स्टॉक जनरली बाउंस करता रहता है, बट अभी फिलहाल के लिए तो फर्दर वीकनेस है। 120, 130 जो है इसका नेक्स्ट सपोर्ट जोन है।
जी बिल्कुल, आपको लेवल्स दे दिए गए हैं राजेश जी की तरफ से। इसी के साथ व्हाट्सएप से सवाल ले लेते हैं। ये देवदत्त जी का सवाल है JSW infra पर। तेजस जी आपके पास आना चाहूँगा इस सवाल के लिए। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये शायद 47,000 शेयर होल्ड कर रहे हैं करीबन दो से 220 के भाव से। अगर यहाँ पर आप टेक्निकली बताएं कि यहाँ पर इसमें आपको क्या नज़र आ रहा है, साथ ही साथ अगर हम चार्ट पे देखें तो स्टॉक तो काफ़ी ज़्यादा ऊपर है, वहाँ से देखा जाए तो आ, कुछ 43% का अपमूव, 40-50% का ऑलरेडी अपमूव दे चुका है। हालांकि पिछले कुछ 6-7 महीने से शायद हम देख रहे हैं कि 3-4 महीने से एक साइडवेज रेंज में घूमता हुआ नजर आ रहा है, एक ब्रॉड रेंज बना हुआ है यहाँ पर। यहाँ पर क्या सलाह दी दी जाए, साथ ही साथ यहाँ पे क्या थोड़ा सा मुनाफा बांध लेना चाहिए क्योंकि इतना प्रॉफिट ऑलरेडी हो रहा है और मार्केट थोड़ा सा प्रेशर में दिख रहा है अभी।
डेफिनेटली मेरे हिसाब से तो 50 परसेंट तो बुक करना ही चाहिए, क्योंकि जो हिसाब से अभी ग्लोबल अनसर्टेनिटी है तो मार्केट में जो बिकवाली का दबाव है वो जारी रह सकता है। अगर इनका लंबा नजरिया है तो इसमें पोजिशनल के हिसाब से 285 का स्टॉप लॉस रख सकते हैं। अगर ट्रेडिंग का नजरिया है तो फिर 303 का स्टॉप लॉस रख सकते हैं और 50 परसेंट करंट भाव में या तो यहाँ से कोई पुल बैक रैली आती है 330 से लेके 35 के बीच में तो वहां पे एग्जिट करना चाहिए।
तो ये है राय JSW इंफ्रा पे आपको मिलती हुई। अंकित श्रीवास्तव का सवाल लेते हैं, यूट्यूब से हमारे पास आया है। J&K बैंक पर राय जानना चाहते हैं। 120 के भाव पे इन्होंने j&K बैंक में खरीदारी की हुई है और हम देख रहे हैं कि लगातार एक जो है दबाव खासतौर पे पिछले पांच ट्रेडिंग सेशन में तो लगभग साढ़े सात परसेंट से ज़्यादा ये स्टॉक का टूट चुका है और पिछले छः महीने में भी अगर हम देखें, अब इनके भाव को अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं ये अप्रैल मई के आसपास की खरीदारी इनकी लगती है, तो यहाँ से भी जो है वो लगातार एक गिरावट देखने को मिली है। पिछले छः महीने में साढ़े अट्ठाईस परसेंट की गिरावट हम देख चुके हैं स्टॉक में। हालांकि इनकी शेयरों की क्वांटिटी कम है, इसलिए तैंतीस सौ का ही नुकसान इनको यहाँ पर होता हुआ। बताएं राजेश, क्या करना चाहिए? आ, कोई उछाल आए वहाँ पे एग्जिट कर लें, क्योंकि जब जिस भाव से इन्होंने खरीदा है वहाँ से तो कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है।
देखिए, मिड कैप बैंकिंग काउंटर है j&K बैंक और इसका जो सपोर्ट था वो था अराउंड 102 का, हमेशा 102 के लेवल्स पे होल्ड करता था, बट अभी उसके नीचे एक सस्टेन ब्रेकडाउन आया है और यहाँ मिड कैप काउंटर्स में अगर मार्केट में बाउंस भी आता है तो मिड कैप काउंटर्स में ये जो सेल ऑफ है वो कंटिन्यू रह सकता है। तो यहाँ से भी जो है फर्दर डाउन साइड एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, पॉसिबली यहाँ से परसेंटेज वाइज काफी अच्छा करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। तो सलाह होगी कि जो अंडर परफॉर्मिंग काउंटर है उसमें से एग्जिट कीजिए। देखिए अच्छे काउंटर्स है जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक आज अच्छा स्ट्रेंथ दिखा रहा है, अच्छे सपोर्ट पे भी है, तो बैंक पॉलिसी है, बैंक निफ्टी सपोर्ट पे है, तो अगर यहाँ से कोई अच्छा बाइंग करना है तो फ्रंट लाइन में जाइए। j&K में से एग्जिट कीजिए, आईसीआईसीआई में अच्छा काउंटर है उसमें शिफ्ट कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, जे एन के में थोड़ा बेयरिश सेंटिमेंट बनता हुआ नजर आ रहा है, इससे एग्जिट करके आपको ऑल्टरनेट दे दिया गया है, आप आईसीआईसीआई बैंक में अपने पोजीशन ले सकते हैं। चलिए इसी के साथ अभी व्हाट्सएप पर एक सवाल है, ये अजीजुल जी का है और तेजस जी आपके पास आना चाहूँगा इस सवाल के लिए। बीईएल में इनकी खरीदारी है, 200 शेयर होल्ड कर रहे हैं कुछ 297 के भाव से। अब वहां से देखिए तो स्टॉक ऑलरेडी 11% गिर चुका है, लेकिन जुलाई हाई से देखें तो वहां से कुछ 20-22% गिर चुका है। इतना गिरने के बाद यहाँ पर क्या थोड़ा सा ओवरसोल्ड सा नजर आ रहा है या ये कंटिन्यू होता हुआ दिख रहा है मार्केट नीचे की तरफ स्टॉक के लिए?
देखिए, स्टॉक अभी एक डाउन ट्रेंड में है, लोअर टॉप लोअर बॉटम का फॉर्मेशन बन रहा है, तो यहाँ से अगर कोई पुल बैक रैली आती है करीबन टू एटी, एटी फाइव के करीबन, वहाँ पे एग्जिट करना चाहिए। अगर इनका लंबा नजरिया का, लंबा नजरिया है और इन्वेस्टमेंट के हिसाब से होल्ड करना चाहते हैं तो फिर दो सौ पचास का इनको एक स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा, जो इसकी 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। तो मेरे हिसाब से अगर ट्रेडर है तो पुल बैक रैली में निकल जाइए और अगर इन्वेस्टर है तो 252 का स्टॉप लॉस लगा दीजिए।
ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग दोनों के लिहाज से आपको राय मिलती हुई बीईएल पे। बढ़ते हैं आगे, विवेक का भारद्वाज हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं। विवेक का गुड मॉर्निंग, कहां से बात कर रहे हैं?
जी, मैं मुंबई से बोल रहा हूँ।
जी विवेक, बताएं आ, किस स्टॉक पे आपको राय जाननी है?
मेरा पहले पहले thank you आपने कई हाँ, टाटा पावर है और एक रतन पावर भी करके है, दो कंपनी का है।
ठीक है, टाटा पावर पे हम आपको राय दे सकते हैं, ये हमारे डेटाबेस में है।
अच्छा,
बताएं टाटा पावर किस भाव पे आपने लिया है?
मैंने टू थर्टी में लिया था और मेरा लॉन्ग टर्म वो है, लेकिन जब ये मतलब जो चर्निंग होता है ना ये इसका तो बहुत तेज है, नीचे गिरने बहुत तेज गिरता है, ऊपर जाने बहुत टाइम लगाता है।
हम्म,
कोई गुड न्यूज मतलब कोई बैड न्यूज तो रहती नहीं है इसके लिए, लेकिन जब गिरता है बहुत भयंकर गिरता है, वो समझ नहीं आ रहा है।
ठीक है, पहले तो लेकिन आप बधाई स्वीकार कीजिए क्योंकि जिस भाव पे आपने 230 के भाव पे लिया है और stocks की संख्या भी आपने अच्छी ली है, तो इसलिए यहाँ पर मुनाफा होता हुआ।
इवेंचुअली मैं
हमें बता दें कि कितना समय और देना चाहते हैं आप?
हम देने का हम पाँच साल दे दें, दो साल दे दें, हमें मतलब हमने इन्वेस्टमेंट के लिए रखा रखा हुआ है।
ठीक है, चलिए
बट ये कि मुझे कि बाकी चीजों में इतना इसका जो, जो अगर जितनी न्यूज आती है तो न्यूज के हिसाब से मैं देखता हूँ कि ये जो है आ, आपका
ठीक है, हाँ क्वालिटी स्टॉक है, लेकिन आपकी जो चिंताएं हैं वो मैं समझ सकता हूँ।
हाँ हाँ।
राजेश, मैं आपके पास आना चाहता हूँ। अच्छे फायदे में है, लेकिन एक जो इनकी चिंता है कि जिस तेजी से ऊपर नहीं जाता उससे डबल तेजी से नीचे ये स्टॉक आ जाता है। और आज भी यह देखिए कि सवा सवा चार परसेंट की गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है। लॉन्ग टर्म जो है वो नजरिया है इनका, लेकिन बताइए क्या रणनीति रखनी चाहिए?
देखिए, टाटा पावर को अगर आप देखें तो एक आउट परफॉर्मिंग काउंटर है एंड जनरली थोड़ा स्लो मूव होता है, तो जनरली जब देखते हैं गेन्स तो गेन्स थोड़े स्लो आते हैं। एंड अगर आप लास्ट वीक का अगर उसका मूवमेंट देखें तो हालाँकि मार्केट 1200 पॉइंट निफ्टी, अ, मतलब हायर लेवल से निफ्टी में करेक्शन आया है, टाटा पावर में मेजर करेक्शन देखने को नहीं मिला है। एंड आज अगर आप देखें तो 4% डाउन है, ये last leg of sell off है जो मार्केट में भी दिख रहा है, तो वही स्टॉक में भी जो stocks ऊपर के लेवल से नहीं गिरे तो उनमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। बट इसमें अभी भी ट्रेंड पॉजिटिव है, लंबी, लंबी अवधि का इनका व्यू है, तो डेफिनेटली बने रहिए। नीचे में अगर आप देखें तो अभी भी 410, 420 पे इसका 200 डीएमए है। मैं सलाह दूँगा कि इस स्टॉक में चर्निंग करते रहिए, ऊपर के लेवल पे अगर 480, 485 ऐसा आता है तो पार्शियली बुक करते रहिए, वापस नीचे आता है 410, 420, वहां पे वापस वो पार्शियल बाय कीजिए। तो चर्निंग करते रहिए, नीचे के लेवल पे पार्शियल बाय और ऊपर के लेवल पे पार्शियल बुक करते रहिए।
जी बिल्कुल, बहुत ही बेहतरीन स्ट्रैटेजी आपको बता दी गई है। इसमें आप होल्ड करिए, ऊपर की तरफ 480 के आसपास रेजिस्टेंस है तो वहाँ पर कहीं ना कहीं आप थोड़ा सेल करते रहिए। नीचे की तरफ आएगा तो 200 डीएमए 420 के आसपास है शायद इन्होंने बताया, वहाँ पर अच्छी खरीदारी कर सकते हैं। तो इसी रेंज में आप ऐसे धीरे धीरे ट्रेड कर सकते हैं अपने करंट होल्डिंग को होल्ड करते हुए भी। तो चलिए राजेश जी आप।